ये कहानी है एक जादूगर की और एक लड़की की, जिसे भूत दिखाई देते हैं। कहानी की शुरुआत होती है मार्जो से, जो एक जादू का शो कर रहा है। दरअसल मार्जो के शो आजकल ज़्यादा चल नहीं रहे और पहले के समय में वो काफ़ी चला करते थे। जादू दिखाई रहा होता है कि मार्जो को ऑडियंस में एक लड़की दिखाई देती है, जो काफ़ी मायूस खड़ी थी, जिसके बाद मार्जो उस लड़की को देखता रहता है और जब मैजिक शो ख़त्म हो जाता है तो मार्जो उसका पीछा करता है। वो लड़की को जैसे ही महसूस होता है कि कोई उसका पीछा कर रहा है, वो एक अलमारी के पास जाकर रुक जाती है, जिसके बाद मार्जो को आइडिया आता है कि वो एक ऐसा शो करेगा कि अलमारी में से भूत निकलेगा और फिर उसे गायब कर देगा, जिसके लिए मार्जो आगे बढ़ता है और उस लड़की से बात करता है कि क्या तुम मेरे साथ शो में काम करोगे। जिसके बाद वो लड़की पहले तो कुछ देर सोचती है, लेकिन उसे काम की ज़रूरत थी, इसीलिए वो मार्जो से हाँ कर देती है। और अगले दिन मैजिक शो होता है, जिसमें मार्जो अलमारी में एक मंत्र पढ़ता है और अलमारी खुलती है। जैसे ही अलमारी का दरवाज़ा खुलता है तो दरवाजे के अंदर से एक काला कपड़ा आ गिरता है, जिस कपड़े में से एक भूत निकलता है और हवा में उड़ने लगता है। थोड़ी देर बाद हम देखते हैं कि वो भूत मार्जो से कहता है कि मैं यहाँ अपनी मौत का बदला लेने आया हूँ और इशारा ऑडियंस में बैठी एक लड़की की तरफ करता है। और ऑडियंस में बैठी जब लड़की की तरफ इशारा होता है तो लड़की भागने लगती है। वो भूत भी उसको पकड़ लेता है और उस लड़की को काले कपड़े में लपेट दिया जाता है। थोड़ी देर बाद मार्जो अपनी कुल्हाड़ी की मदद से उस पर वार करता है, जिसके बाद हम देखते हैं कि वो भूत नीचे गिर जाता है और खिड़की का दरवाज़ा बंद हो जाता है। जब कपड़ा हटाता है तो वहाँ कोई नहीं दिखता और थोड़ी देर बाद दो लड़के आते हैं। जैसे ही मार्जो उस कपड़े को हटाता है तो वहाँ से वो लड़की वापस मिलती है जो ऑडियंस में बैठी हुई थी। मार्जो का ये वाला शो लोग बहुत पसंद करते हैं और पूरा हॉल तालियों से गड़गड़ा उठता है, जिसके बाद मार्जो बहुत खुश होता है। जिसके बाद हमें पता चलता है कि वो भूत और कोई नहीं बल्कि गैंग थी और वो जो लड़की जो ऑडियंस में से उठाई गई थी वो भी इन सभी की एक टीम मेंबर थी। यानी ये शो सक्सेसफुल रहा और मार्जो का ये वाला आइडिया काम करा, जिसके बाद वो गैंग से बोलते हैं कि हमारे साथ रुको, लेकिन गैंग उनसे रुकने के लिए मना कर देती है क्योंकि वो यहाँ नहीं रुकना चाहती और उनसे मना करके वहाँ से चली जाती है। हमें दिखाया जाता है कि गैंग जब अपने घर पहुँचती है तो वो बहुत अकेली थी। आज उसका बर्थडे था, लेकिन उसके साथ सेलिब्रेट करने के लिए कोई नहीं था, इसीलिए वो अकेला रहना पसंद करती है। उसने अपने घर में एक टेंट बनाया हुआ है क्योंकि उसका घर बहुत बड़ा है और उसे अकेले डर लगता है। थोड़ी देर बाद हम देखते हैं कि उसकी टेंट की ज़िप अचानक से खुद ब खुद खुलने लगती है और उसे दो आत्मा दिखती हैं जो कि छोटे बच्चे थे। वो काफ़ी डर जाती है। फिर वो उस जगह पहुंचती है जहां उन दोनों की मौत हुई थी और पुलिस को कॉल करती है कि यहाँ पे दो बच्चों का एक्सीडेंट हुआ था और जिस ट्रक ड्राइवर से ये एक्सीडेंट हुआ था वो नशे में धुत था।
यहाँ हमें पता चलता है कि गैंग मरे हुए लोगों को देख सकती है, यानी गैंग के पास ये शक्ति है कि वो मरे हुए लोगों को महसूस कर सकती है। अगले दिन जब गैंग बैठी होती है तो मार्जो के दो दोस्त उसका मजाक बना रहे होते हैं, तो गैंग वहाँ से उठ के जा रही है। तभी मार्जो उसे रोक लेता है और उससे कहता है कि वो हमेशा बहाना कर देती है और आज उसे हमारे साथ डिनर करना ही होगा। जिसके बाद आज भी गैंग मना करने की बहुत कोशिश करती है, लेकिन वो मना नहीं कर पाती और जब मार्जो बार बार उसे रुकने के लिए कहता है तो वो मान ही जाती है और मार्जो के साथ चलने के लिए तैयार हो जाती है। अब जब वो सभी वहाँ बैठकर बातें कर रहे होते हैं और ड्रिंक कर रहे होते हैं तो उनमें से एक कुछ बातें बता रहा होता है कि किस तरह से उसकी ग्रैंड माँ उसके सपने में आई थी और उससे कह रही थी कि तुम मुझसे मिलने क्यों नहीं आए। इस आदमी की ये बात सुनकर गैंग बहुत हंसती है और उसका मजाक लेती है, जिसके बाद हमें पता चलता है कि उसने बहुत ज़्यादा शराब पी ली। अब वो जाकर मार्जो के पास बैठती है और उसका भी मजाक बनाती है। थोड़ी देर बाद जैसे जैसे उसका नशा बढ़ता है वो मार्जो की शर्ट फाड़ देती है। यहाँ पर सब गैंग की इस हरकत की वजह से बहुत नाराज़ थे। फिर वो वहाँ से चली जाती है। हमें दिखाया जाता है कि किस तरह से अगले दिन मार्जो अपनी दोस्त को छोड़ने एयरपोर्ट जाता है और जब वो एयरपोर्ट छोड़कर उसे आता है तो उसके पास गैंग का फ़ोन आता है। गैंग उससे अपनी कल रात की की हुई हरकतों के लिए माफ़ी मांगती है और अचानक से वो देखती है कि एक तस्वीर में से एक भूत बाहर आ रहा है, जिसे देखकर गैंग बहुत डर जाती है। अब दिखाया जाता है कि किस तरह से गैंग डरी सहमी एक कोने में बैठी है और याद कर रही है कि ये सब उसके साथ क्या हुआ, कि अचानक से डोरबेल बजती है और वो देखती है कि वहाँ उसके बॉस थे जो उसके घर आए थे, यानी मार्जो ने फ़ोन पर उसकी चीखने की आवाज़ें सुन ली थी और वो उसे ढूंढता हुआ आया था। लेकिन गैंग के पास उसे खिलाने के लिए कुछ नहीं होता। दो दिन पुराना केक रखा होता है जो उसे अच्छे तरीके से सर्व कर कर खाने के लिए देती है, जिसके थोड़ी देर बाद हम देखते हैं कि उन दोनों को विंडो से बाहर एक छोटा बच्चा दिखता है। गैंग उसके साथ खेलने के लिए मना कर देती है, लेकिन मार्जो उसके पास जाने को कहता है और जैसे ही वो दोबारा देखता है तो वहाँ कोई नहीं होता, जिसके बाद वो थोड़ा घबरा जाता है। लेकिन उसके बाद उसे दिखता है कि वो फिर से वहाँ आ चुका है। वो दोनों छुपकर उसे डराने की कोशिश करते हैं और वो उसके साथ खेलने लगते हैं। जिसके बाद गैंग अपनी दोस्त को फ़ोन करके बताती है कि किस तरह से उसके घर उसके बॉस आए थे, वो उससे बहुत खुश थी। अब हमें दिखाया जाता है कि जब मार्जो अपने घर सो रहा होता है तो उसे लगता है कि कोई उसके पास से गुजरा है और वो जैसे ही बेड से नीचे उतरता है तो उसे वो बच्चा दिखता है जो गैंग के घर था। पहले तो वो काफ़ी डर जाता है, फिर वो शीशे में देखता है कि वो बच्चा उसके पास है, जिसके बाद वो तुरंत ही गैंग को फ़ोन करता है और फ़ोन पे गैंग से बोलता है कि तुम्हारे यहाँ जो बच्चा था वो मेरे घर आ चुका है। जब गैंग उसके पास जाती है तो गैंग उससे बोलती है कि तुम बिल्कुल भी घबराओ मत, दरअसल मैं मरे हुए इंसान को देख सकती हूँ। ये सुनकर मार्जो थोड़ा डर जाता है।
फिर वो दोनों बात करते हैं कि शायद ये बच्चा उनसे मदद मांग रहा है और फिर से घर के अंदर जाते हैं, जहाँ वो बच्चा फिर से मार्जो के कंधे पर हाथ रखता है। गैंग जैसे ही उस बच्चे का हाथ पकड़ती है तो उसे एक सपना आता है, जिसमें वो देखती है कि एक गाड़ी के नीचे उस एक औरत पड़ी है जिसका एक्सीडेंट हो चुका है और वही बच्चा जो मर चुका है। फिर वो देखती है कि वो औरत अभी ज़िंदा है। वो दोनों एंबुलेंस को फ़ोन करते हैं और यहाँ पर वो बच्चा उन दोनों को thank you बोलता है और यहाँ से चला जाता है, जिसके बाद वो समझ जाते हैं कि इस बच्चे को मदद की ज़रूरत थी, इसीलिए वो यहाँ आया था। अब गैंग मार्जो को बताती है कि किस तरीके से काफ़ी टाइम पहले उनकी बस का एक्सीडेंट हुआ था, जिसमें काफ़ी सारे बच्चे मारे गए थे, वो भी कुछ समय के लिए मर गई थी, लेकिन फिर वो ज़िंदा हो गई, लेकिन उस हादसे में उसकी बेस्ट फ्रेंड की मौत हो गई और जिसके बाद उसे मरे हुए लोग दिखना स्टार्ट हो गए। उसके दोस्त उससे धीरे धीरे दूर होने लगे, यहाँ तक कि उसके घर वालों ने भी उससे बात करनी बंद कर दी और उसको घर से निकाल दिया। अब वो बिल्कुल अकेली रहती है, जिसके बाद वो अपनी दोस्त को बहुत ज़्यादा बुरी बुरी बातें कहती है। दरअसल जो भी इंसान उसके करीब आता था, उसकी दोस्त उसे भी दिखने लगती थी और उसे डराकर भगा देती थी। यहाँ पर हमें पता चलता है कि इस वजह से उसका कोई दोस्त नहीं था। यहाँ पे मार्जो भी उसकी दोस्त को बुरी भली कहता है। वो कहता है कि मैं गैंग का साथ कभी नहीं छोड़ूंगा। जिसके बाद अगले दिन वो कहीं बाहर खाना खाने जाते हैं, जहाँ पर फिर से गैंग बहुत ज़्यादा शराब पी लेती है और नशे में वो अपने घर जाने से इनकार कर देती है। जिसके बाद मार्जो उसे अपने घर ले जाता है और जब वो रात को सो रहे होते हैं तो मार्जो की जब आंखें खुलती है तो उसे ऊपर कुछ भूत दिखाई देता है, जिसके बाद गैंग कहती है, सो जाओ, वो तुम्हें कुछ नहीं करेगी। जिसके बाद मार्जो काफ़ी ज़्यादा डर जाता है और गैंग उसे संभालने की कोशिश करती है। फिर गैंग उसे अपने साथ छोटे से टेंट में ले जाती है और वो दोनों वहाँ जाकर सो जाते हैं। अगले दिन जब मार्जो की दोस्त आकर देखती है तो उसे बहुत गुस्सा आता है। दरअसल उसे चिड़न होती है कि ये दोनों इतने नज़दीक क्यों आ रहे हैं। इसीलिए जब वो ब्रेकफास्ट कर रहे होते हैं तो वो गैंग को बुरी भली कहती है और कहती है कि मैं तुम्हारे बारे में सब जानती हूँ कि तुम्हारा कोई दोस्त नहीं है, तुम्हारा व्यवहार बिल्कुल अच्छा नहीं है। ये सब सुन के मार्जो को बुरा लग रहा होता है और वो उसे चुप होने कहता है, लेकिन वो चुप नहीं होती। जिसके बाद गैंग उठकर वहाँ से चली जाती है। तो अगली सुबह मार्जो की टीम जब अपने नेक्स्ट शो की तैयारी कर रहे होते हैं तो गैंग वहाँ नहीं आती, जिसकी वजह से मार्जो बहुत उदास था। और हमें दिखाया जाता है कि गैंग से मिलने उसके कुछ ऑनलाइन फ्रेंड्स आए हैं, जिन्हें देखकर गैंग बहुत खुश होती है और वो साथ में बहुत मज़े करते हैं कि तभी अचानक से गैंग के पास उसके बॉस मार्जो का कॉल आता है। वो फ़ोन पर उससे मिलने के लिए कहता है, जिसके बाद वो दोनों उसे मिलने के लिए भेज देती हैं। और जैसे ही वो मैजिक शो में जाती है तो वहाँ ऑडियंस में उसे उसकी बेस्ट फ्रेंड की भूत दिखती है, जिसके बाद वो काफ़ी डर जाती है और गलती से स्टेज पर पहुँच जाती है, जहाँ पर बहुत सारे हाथ उसे पकड़ने की कोशिश कर रहे होते हैं। लेकिन मार्जो इसे एक जादू बताकर कंडीशन को संभाल लेता है और इसे जादू का नाम दे देता है, जिसके बाद वो दोनों वहाँ से चले जाते हैं। जिसके बाद गैंग मार्चो से कहती है कि मेरी वजह से तुम्हें बहुत सारी परेशानियों का सामना करना पड़ रहा है, तुम चाहो तो मुझसे दूर हो सकते हो। लेकिन मार्चो कहता है, मैं तुमसे दूर नहीं बल्कि तुम्हारे साथ रहना चाहता हूँ, तुम अब मेरी ज़िंदगी हो। और जैसे ही मार्जो उसके घर से जा रहा होता है तो ऊपर खड़ी उसकी बेस्ट फ्रेंड उसे देख लेती है और रास्ते में उसका एक्सीडेंट हो जाता है, लेकिन मार्जो बच जाता है। यहाँ हैरानी की बात यह है कि क्रेन के अंदर कोई ड्राइवर नहीं होता, जिसके बाद ऊपर से एक कुछ टुकड़ा उसके ऊपर गिरने ही वाला होता है कि वो बच जाता है। यहाँ घर पर गैंग को एक लॉकेट मिलता है, जिसके बाद वो शो में जाती है और शो देखने के लिए ऑडियंस में ही बैठ जाती है। जैसे ही मार्जो जादू से उस अलमारी को खोलता है तो उसके अंदर से एक भूत निकलता है और जब मार्जो उससे उसके कातिल के बारे में पूछता है तो पहले तो वो किसी और की तरफ इशारा करती है, लेकिन फिर वो इशारा गैंग की तरफ कर लेती है और गैंग को उठाकर साथ ले जाती है। सब काफ़ी डर जाते हैं क्योंकि ये एक शो का हिस्सा नहीं था। जिसके बाद हमें दिखाया जाता है कि फिर से जब विंडो खुलती है तो वो एक एक्वेरियम के अंदर होती है जिसमें काफ़ी सारा पानी भरा हुआ होता है। मार्जो कुल्हाड़ी लाकर उसे तोड़ने ही वाला होता है कि वो हवा में उड़कर नीचे गिर जाता है, जिसके बाद गैंग अपने पास से वो लॉकेट निकालती है और हमें कहानी का पीछे का हिस्सा दिखाया जाता है। जिस दिन बस का एक्सीडेंट हुआ था उस दिन गैंग और उसकी बेस्ट फ्रेंड साथ थी। दरअसल गैंग की बेस्ट फ्रेंड के पास एक लॉकेट था जो गैंग को बहुत पसंद था। उस लॉकेट से उसकी बेस्ट फ्रेंड की काफ़ी सारी यादें जुड़ी हुई थी क्योंकि वो उसका ग्रैंडमा का था। लेकिन गैंग उसे कुछ समय के लिए मांगती है और जैसे ही गैंग उसे पहनती है कि वो बस नीचे गिर जाती है और बस का एक्सीडेंट हो जाता है। यहाँ पर उन दोनों की हालत बहुत ख़राब थी, लेकिन इनमें से किसी एक को बचाया जा सकता है, इसीलिए ये आदमी गैंग को बचाता है क्योंकि इसे लगता है ये काफ़ी अमीर है और ऐसा इस लॉकेट की वजह से होता है। यहाँ गैंग की तो जान बच जाती है लेकिन उसकी बेस्ट फ्रेंड मर जाती है। हॉस्पिटल में डॉक्टर उस लॉकेट को गैंग की माँ को दे देते हैं जिसे वो उठाकर रख देती है। और अब मौजूदा सीन में दिखाया जाता है कि फिर गैंग उस लॉकेट को निकाल कर अपनी बेस्ट फ्रेंड को दे देती है और अचानक से जैसे ही वो लॉकेट को अपनी बेस्ट फ्रेंड को पहनाती है कि टैंक टूट जाता है और गैंग पानी से बाहर आ जाती है। लेकिन यहाँ मार्जो अब भी बेहोश है और हॉस्पिटलाइज्ड है। ऐसा देखकर गैंग सोचती है कि जब वो उससे दूर होगी तभी मार्जो ठीक हो सकेगा, इसीलिए वो उससे दूर होने का फैसला करती है। लेकिन मार्जो को जैसे ही पता चलता है वो उसे ढूंढने के लिए एयरपोर्ट पर चला जाता है, लेकिन तब तक गैंग की फ़्लाइट लैंड हो चुकी थी और हमें दिखाया जाता है कि फ़्लाइट में एयर होस्टेस जब आती है तो उसे वहाँ उसकी बेस्ट फ्रेंड दिखती है, जिसकी वजह से फ़्लाइट में कुछ होने लगता है। और अचानक से एक मैसेज आता है कि फ़्लाइट रीशेड्यूल हो चुकी है और जो फ़्लाइट गई थी वो वापस आने वाली है। ये।
अब मार्जो गैंग के आने का वेट कर रहा होता है और जैसे ही गैंग नीचे आती है तो मार्जो उससे मिलकर बहुत खुश होता है और कहता है कि मैं तुमसे बहुत प्यार करता हूँ, तुम मुझे छोड़कर क्यों गई थी? तब वो उससे कहती है कि मैं तुमसे दूर रहूँगी, वही ठीक है। मार्जो कहता है, लेकिन मैं पूरी उम्र तुम्हारे साथ रहना चाहता हूँ। वो कहती है, ऊपर देखो, जहाँ उसकी बेस्ट फ्रेंड खड़ी होती है कि अगर तुम पूरी उम्र मेरे साथ रहोगे तो तुम्हें इसे झेलना पड़ेगा, क्योंकि ये हमेशा मेरे साथ रहेगी। जिसके बाद मार्जो कहता है कि मैं इसके लिए तैयार हूँ और इसके साथ होती है मूवी की हैप्पी एंडिंग।